नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं Bihar board exam दो हज़ार बाईस final exam अठारह दो दो हज़ार बाईस साइंस। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। पहला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में अंतर। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर उतारा जा सकता है, आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर नहीं उतारा जा सकता है। वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे होते हैं और आभासी प्रतिबिंब सीधे होते हैं। वास्तविक प्रतिबिंब दर्पण के आगे बनता है, आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर। उत्तल लेंस बीच में मोटा और किनारों से पतला होता है, अवतल लेंस बीच में पतला तथा किनारों से मोटा होता है। उत्तल लेंस में अक्षर बड़े आकार के दिखाई देते हैं, अवतल लेंस में छोटे आकार के दिखाई देते हैं। प्रकाश की किरणें को एक बिंदु पर केंद्रित करता है, इसमें प्रकाश की किरण पुंज को बिखेर देता है। वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक, आभासी तथा उल्टा बनता है। वस्तु का प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा बनता है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं, इसके नियम को लिखें। प्रकाश की किरणों का किसी बिंदु से टकराकर लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं, आपतित किरण, परावर्तित किरण एवं आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष में अंतर देखिए। नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाती है, दूर दृष्टि दोष में नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाती है। नेत्र गोलक लंबा हो जाता है, नेत्र गोलक छोटा हो जाता है। इस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। इस दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार का होता है, यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, सामान्य नेत्र द्वारा पच्चीस सेंटीमीटर पर किसी वस्तु को स्पष्ट देख पाता है। जब इस स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है तो कहा जाता है कि नेत्र में दृष्टि दोष है। यह चार प्रकार के होता है: निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, अबिंदुकता। स्पेक्ट्रम क्या है? जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो यह सात रंगों में विभाजित हो जाता है। प्रकाश के अव्ययी वर्गों के इस पैटर्न को स्पेक्ट्रम कहते हैं। टिंडल प्रभाव क्या है? जब किसी घने जंगल के वितान से सूर्य का प्रकाश गुजरता है तो टिंडल प्रभाव को देखा जाता है। जंगल के कुहासे में जल की सूक्ष्म बूंदें प्रकाश को प्रकीर्णन कर देती है।
मोतियाबिंद क्या है? बढ़ती उम्र के कारण कुछ व्यक्तियों के नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धुंधला तथा दूधिया हो जाता है। इसके चलते नेत्र से किसी वस्तु को देखना आसान नहीं होता है। इसे मोतियाबिंद कहा जाता है। इस दोष को शल्य चिकित्सा से दूर किया जा सकता है। प्रकाश के अपवर्तन के नियम। प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। प्रकाश का अपवर्तन के दो नियम होते हैं। पहला, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। प्रकाश के किसी खास रंग के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या एक निश्चित अनुपात में होता है, जिसे अपवर्तनांक कहते हैं, और इस नियम को हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में अंतर। इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल अंदर धंसा होता है। इसमें परावर्तन करने वाला चमकीला तल बाहर को उभरा होता है। इसमें वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। इसमें आभासी प्रतिबिंब बनता है। अवतल दर्पण में प्रतिबिंब जो है उल्टा और सीधा दोनों बनता है और उत्तल दर्पण में सिर्फ सीधा प्रतिबिंब बनता है। इसमें प्रतिबिंब बड़ा छोटा वस्तु के आकार का तीनों प्रकार का बनता है। इसमें प्रतिबिंब हमेशा छोटा बनता है। उत्तल लेंस के दो उपयोग। नेत्र से दूरदृष्टि दोष को सुधारने में, छपाई के छोटे छोटे अक्षरों के पढ़ने में भी होता है। अवतल दर्पण के उपयोग। बड़े आकार के अवतल दर्पणों का प्रयोग और ऊर्जा के लिए किया जाता है। इनका प्रयोग वाहनों को हेडलाइट, लैंप, सर्च लाइट, टॉर्च आदि बनाने में किया जाता है। सेविंग दर्पणों को बनाने में इनका प्रयोग किया जाता है। दंत चिकित्सा विशेषज्ञ रोगी का परीक्षण करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। अम्ल क्षारक में अंतर। इसका स्वाद खट्टा होता है, इसका स्वाद खारा होता है। यह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, यह लाल लिटमस पत्र को नीला करता है। यह मेथिल ऑरेंज को लाल कर देता है, यह मेथिल ऑरेंज को पीला कर देता है। यह जल में विलय होकर हाइड्रोजन आयन एच प्लस देता है। यह जल में विलय होकर हाइड्रोक्साइड ओ एच आयन देता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस के निर्माण की विधि एवं उपयोग लिखें। जिप्सम को तीन सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन पर गर्म करने पर यह जल के अणुओं को त्याग कर कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट बनाता है। C A S O four dot half H two O बनाता है। इसका उपयोग है डॉक्टर टूटी हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने के लिए प्रयोग करते हैं। इसका उपयोग खिलौना बनाने में भी होता है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताएं Bihar board exam two thousand twenty two annual exam final exam अठारह दो दो हज़ार बाईस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो में आपको ऑब्जेक्टिव बताएंगे। ये आपको दो नंबर वाला क्वेश्चन जो आपके आता है उसके लिए था। और भी वीडियो आपको हम बनाएंगे जिसमें अठारह दो दो हज़ार बाईस एग्जाम जो आपका होने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा ये। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।